ओम शांति। भगवान से सच्चा ज्ञान प्राप्त करने के बाद जब हमें सृष्टि के आदि मध्य अंत का संपूर्ण ज्ञान मिल जाता है, हर एक आत्मा का पार्ट कैसे चल रहा है, ये विश्व एक नाटक है, ये विश्व का ड्रामा कैसे चल रहा है, जब हमें इसका पता चल जाता है तो फिर मन की सारी उलझनें समाप्त हो जाती हैं। ज्ञानी भी यदि उलझनों में रहे तो सोच लें उसे ज्ञानी कौन कहेगा और उसका ज्ञान फिर किस काम का होगा। तो ज्ञानी वास्तव में वही है जो क्या क्यों कैसे की उलझन से सदा मुक्त रहता हो। अपने को देख लें, दूसरों को देखते हुए, कुछ भी देखते हुए हमारे मन में कितने क्वेश्चंस उठते हैं या हमारा चित्त शांत रहता है। अच्छी तरह विचार कर लें। यदि हम उलझनों में हैं, यदि क्या क्यों के क्वेश्चंस में रहते हैं, तो ज्ञान और योग की शक्ति तेजी से नष्ट होती जाती है, क्योंकि जितनी मन में उलझने होंगी, ये क्वेश्चंस ज्यादा उठते रहेंगे, उतना ही व्यर्थ बढ़ेगा, निगेटिविटी ज्यादा बढ़ेगी, मन की स्पीड फास्ट हो जाएगी, तो एनर्जी नष्ट होने लगेगी। और जिनको महान कर्तव्य करना हो उन्हें बहुत एनर्जेटिक होना ही पड़ेगा, उन्हें बहुत शक्तिशाली, पवित्रता की शक्ति से संपन्न, श्रेष्ठ संकल्पों के खजाने से भरपूर होना ही पड़ेगा। तो हम इस ड्रामा की ज्ञान की कुछ बातों को प्रैक्टिकल में अप्लाई करते रहें। कम से कम पाँच बातें आप चुन लें विश्व ड्रामा की और उनका यूज करें। जैसे हर आत्मा का अपना अपना एक्यूरेट पार्ट चल रहा है, जो कुछ हो रहा है वही सत्य है। न क्वेश्चन, न कंप्लेंट, न आश्चर्य। आश्चर्य भी तो होता है ना, ये क्यों इतने बड़े होकर ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, यहाँ ये ऐसा क्यों हो रहा है, इतनी अच्छी आत्माओं के बीच भी ऐसा क्यों होने लगा है। ड्रामा का ज्ञान, प्रारब्ध का ज्ञान, राज्य स्थापित हो रहा है, इसकी संपूर्ण जानकारी होने के बाद हम निश्चिंत रहने लगते हैं। तो सभी अपने इन क्वेश्चंस के आंसर प्राप्त करके क्वेश्चन से, प्रश्नों से परे हो जाएँ तो चित्त सदा प्रसन्न भी रहेगा और हमारे अंदर भी बहुत सारी क्वालिटी जाती जाएँगी। क्योंकि अगर हमारा ध्यान इन सब बातों में रहता है, इसका अर्थ होता है हम दूसरों को देख रहे होते हैं, अपने को देख ही नहीं पाते। ज्ञान और योग की गहराई में हम जा नहीं पाते। एकांत भी मिलेगा तो यही पर चिंतन, यही व्यर्थ की बातें बुद्धि में चलती रहेंगी तो कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए ज्ञान स्वरूप होकर पहले चित्त को शांत करना चाहिए, फिर योगयुक्त रहकर अपने को पावरफुल बना देना चाहिए। सोच लें, सारा संसार तो इन्हीं चक्रों में उलझा हुआ है। हम भी यदि इन चक्रों में उलझे रहे तो ज्ञानी बनने का लाभ क्या? भगवान से मिलन का फ़ायदा क्या? त्याग तपस्या का मिलेगा ही क्या हमें? हमारा त्याग तो निष्फल चला जाएगा। तो हम अपने अंदर क्वालिटीज भरते चलें। जो इन क्वेश्चन से परे रहते हैं, निमित्त आत्माएँ भी, सेवाओं की निमित्त आत्माएँ, उनकी क्वालिटी की सेवा बढ़ती जाती है, उनमें अपनी भी क्वालिटी बहुत बढ़ती जाती है। क्वालिफिकेशन केवल ये शिक्षा की नहीं, डिग्रियों की नहीं, सद्गुणों की क्वालिफिकेशन, महान विचारों की क्वालिफिकेशन, अपनी संपूर्ण प्योरिटी की पर्सनालिटी जिसमें बहुत आकर्षण है, ये सब बहुत बढ़ता जाएगा। तो हम अपने अंदर क्वालिटी बढ़ाएँ, इस व्यर्थ के चिंतन से अपने समय को, अपने अनमोल संकल्पों को हम वेस्ट न होने दें। यही हमारी सद्बुद्धि, ईश्वरीय बुद्धि, पारस बुद्धि है। तो हम अपने को चेक करेंगे पंद्रह दिन कहाँ तक हम इन सबसे मुक्त हुए हैं, उलझनों से परे हुए हैं। ओम शांति।